तो गाइस हमारा KOTAK SECURITIES का डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार का दिखता है। अभी हम क्या समझने वाले हैं, अपना TARGET ORDER कैसे लगाते हैं वो समझने वाले हैं। तो गाइस उसके लिए पहला ये भी होना कि आपका जो है पोजीशन चलता रहा हो मार्केट में। तो हमारा एक आध पोजीशन चल रहा होगा, ऐसे ही मैंने आप लोग को समझाने के लिए एक पोजीशन लगा दिया, ठीक है। ये पोजीशन में गए, यहाँ हमारा एक पोजीशन चल रहा है, दो पोजीशन चल रहा है, दोनों को आप लोग को समझाने के लिए मैंने बनाया है, ठीक है। और ये मेरा ट्रेड नहीं है, मैं इस आईडी से ट्रेड नहीं करता, मेरे एक और आईडी है, उस आईडी से मैं ट्रेड करता हूँ, ठीक है। अभी मैं आपको क्या समझा रहा हूँ, TARGET ORDER कैसे लगाते हैं। तो सिंपली एक हम स्टॉक को सेलेक्ट कर लेते हैं, एक प्रीमियम को सेलेक्ट कर लेते हैं। सिंपली हमको इसमें जो है TARGET ORDER लगाना है, तो आपको क्या करना है, उसी को क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको सिंपली स्क्वायर अप के ऑप्शन में जाना है, ठीक है, ध्यान से देखते रहिएगा। उसके बाद आपको जो है यहाँ अपना एक जो भी ऑर्डर पे आपको जो है या जो भी प्राइस पे आपको जो है अपना TARGET ORDER लगाना है वो प्राइस यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। सपोज मुझे छह रुपये के भाव पे अपना TARGET ORDER लगाना है, ठीक है। तो अब क्या करूंगा मैं, छह रुपये यहाँ सेलेक्ट कर दूंगा, आपको और कुछ नहीं करना है, ठीक है। नीचे आकर के आपको क्या कर देना है, लिमिट तो ये रह गई, आपको इधर कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है, ठीक है। अब क्विक सेल के ऑप्शन को क्लिक कर देना है। तो गाइस ऐसा में क्या होगा, आपका जो है TARGET ORDER मार्केट में प्लेस हो जाएगा। देखिएगा इस TARGET ORDER लगाने का प्रोसेस यही है और कोई प्रोसेस नहीं है KOTAK SECURITIES में TARGET ORDER लगाने का, ठीक है। आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा। अब व्यू ऑर्डर में जाकर के मैं आपको दिखाता हूं, यहां थोड़ी देर में शो करने वाला है। देखिए हमारा जो है ऑर्डर लगा है चार रुपये तीस पैसे के भाव पे, और एक मिनट थोड़ा देर में वो भी शो करने लगेगा TARGET ORDER। हाँ ये देखिए नीचे में प्राइस शो कर रहा है छह रुपये का, मैं इसको क्लिक करूंगा और उसके बाद व्यू इंटायर हिस्ट्री, ये देखिए छह रुपए के भाव पे हम यहाँ एग्जिट होने वाले हैं। क्लियर है, ठीक है। अगर आपको अभी भी डाउट होगा कि हमारा वाकई में TARGET ORDER हिट होगा कि नहीं होगा, तो मैं आपको मॉडिफाई करके हमारे ऑर्डर को थोड़ा सा क्लोज ले जाते हैं। अभी जैसे इसका भाव चल रहा है चार रुपया पैंतीस पैसे का, तो मैं इसको चार रुपया चालीस पैसे ले जाता हूँ, ठीक है, चार रुपया चालीस पैसा, ताकि हमारा जो है ऑर्डर हिट हो जाए, TARGET ORDER हिट हो जाए। अब क्या करूंगा मैं, मॉडिफाई ऑर्डर को क्लिक कर दूंगा। यहां से हम क्या कर रहे हैं, मॉडिफाई कर रहे हैं अपने ऑर्डर को, ठीक है। अब व्यू ऑर्डर को क्लिक करते हैं तो देखिए हमारा जो ऑर्डर है वो छह रुपया था, अब चार रुपया चालीस पैसे पे आ गया, ठीक है। अब चेक करते हैं हमारा ऑर्डर जैसे ही चार रुपया चालीस पैसे पे आ जाएगा, पोजीशन में क्लिक करते हैं। अभी इसका भाव चल रहा है चार रुपया पच्चीस पैसे का, अभी आ गया चार रुपया पैंतीस पैसे का। वेट करते हैं, चार रुपया चालीस पैसे पे आएगा, हम इमीडिएट यहां से एग्जिट हो जाने वाले हैं। तो वेट करते हैं, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, चार रुपया चालीस पैसे का वेट करते हैं, जैसे ही आएगा हम यहां से एग्जिट होने वाले हैं, ठीक है। ये आ गया चार रुपया चालीस पैसे का भाव। अब मैं आपको दिखाता हूं अपना ऑर्डर्स, ये हमारा ट्रेडेड हो गया, हमारा टारगेट अचीव हो गया, क्लियर है। अब आप लोग के पास ये डाउट नहीं आना चाहिए कि कैसे हम TARGET ORDER लगाते हैं। TARGET ORDER इसी टाइप से लगाना है गाइस, जो मैंने प्रोसेस अप्लाई किया। अब मैं आपको डैशबोर्ड, सॉरी, मैं आपको जो है पोजीशन में दिखाता हूं। हमारा यहाँ पोजीशन क्लोज हो चुका है, देखिए एवरेज प्राइस, ये जो प्राइस है चीज़ें क्लोज हो चुका है, हमको तीन रुपये पचहत्तर पैसे का यहाँ से प्रॉफिट भी मिल गया, ठीक है। क्लियर आप लोग को समझ आ गया, TARGET ORDER इस टाइप से आपको लगाना है गाइस। आई होप आप लोग को समझ आ गया होगा। ये प्रोसेस आप INTRADAY में भी अप्लाई करना है, यही प्रोसेस आपको डिलीवरी में भी अप्लाई करना है TARGET ORDER लगाने का। तो गाइस ये हमारा KOTAK SECURITIES ऐप का डैशबोर्ड। अभी हम क्या समझने वाले हैं, stop loss order, target order और मार्केट ऑर्डर तीनों एक साथ कैसे प्लेस करते हैं। तो सिंपली आपको सर्च बार में जाना है। सर्च बार में जाने के बाद आपको जो भी प्रीमियम है, जो भी स्ट्राइक प्राइस में आपको ऑप्शन ट्रेडिंग करना है उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं गाइस अभी उनतालीस हज़ार वाले प्रीमियम में कॉल बाई करना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ बाई के ऑप्शन को क्लिक कर दूंगा। उसके बाद इस टाइप का इंटरफेस आएगा, आपको यहाँ लॉट साइज डाल देना है। उसके बाद आपको व्यू मोर के ऑप्शन में जाना है। उसके बाद आपको स्टॉप लॉस लिमिट ऑर्डर को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद गाइस यहाँ आप अपना मनपसंद ऑर्डर लगा सकते हैं। अभी इसका भाव चल रहा है तेरह रुपये पंचानवे पैसे का, तो मैं तेरह रुपये पचास पैसे के भाव पे अपना जो है ऑर्डर लगाना चाहता हूँ, साथ में अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाना चाहता हूँ तेरह रुपये के भाव पे, ठीक है। तो मैं यहाँ इस टाइप से अपना जो है, अ, ऑर्डर लगा दूंगा। अब उसके बाद क्या करना है, मेरे को क्विक बाई के ऑप्शन को क्लिक कर देना है, तो मेरा ऑर्डर जो है मार्केट में प्लेस हो जाएगा गाइस। मैं आपको ऑर्डर स्टेटस में जा करके दिखाता हूँ। ये है हमारा ऑर्डर और ये है हमारा ऑर्डर स्टेटस, ठीक है। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये इसको क्लिक करेंगे, उसके बाद व्यू इंटायर हिस्ट्री को क्लिक करेंगे तो देखिए हमारा जो ऑर्डर लगेगा तेरह रुपये पचास पैसे के भाव पे और हमारा स्टॉप लॉस ऑर्डर लगेगा तेरह रुपये के भाव पे। और गाइस मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहूँगा, यहाँ हमारा स्टॉप लॉस शो नहीं कर रहा है, ठीक है। हमारा स्टॉप लॉस यहाँ शो नहीं कर रहा है, लेकिन हमारा ऑर्डर प्लेस होने के बाद इमीडिएट हमारा स्टॉप लॉस ऑर्डर तेरह रुपये पे लग जाएगा। ये हम नहीं करेंगे, ये हमारा सिस्टम कर देगा, ठीक है। ये आपको मानना पड़ेगा और ये ऐसा होता ही है। अगर आप KOTAK SECURITIES ऐप का यूज़ करते होंगे तो आपको पता ही होगा, अगर आप नए होंगे तो गाइस आपको मान के चलना होगा कि हमारे स्टॉप लॉस ऑर्डर इसी टाइप से लगाया जाता है, ठीक है। आप अगर आपको अपना ऑर्डर मॉडिफाई करना है तो आप यहाँ से मॉडिफाई भी कर सकते हैं, ठीक है। अभी इसका भाव चल रहा है तीन रुपये पंचानवे पैसे का। आपको लग रहा है कि यार हमारे ऑर्डर पे तो नहीं आने वाला, तो आप इसको, अ, ऊपर नीचे भी कर सकते हैं। जैसे मैं तीन रुपये पचासी पैसे पे अपना ऑर्डर लगा सकता हूँ, ठीक है। अब यहाँ से मैं अपना मॉडिफाई कर दूंगा तो अब हमारा ऑर्डर लग जाएगा तीन रुपये पचासी पैसे पे। देखिए अब यहाँ से पंद्रह पैसे मार्केट नीचे गिरेगा, हमारा ऑर्डर पे आ जाएगा तीन रुपये पचासी पैसे पे, हमारा भाव पे आ जाएगा, तो हमारा ऑर्डर इमीडिएट मार्केट पे प्लेस हो जाएगा। तो इस टाइप से आपका स्टॉप लॉस ऑर्डर और लिमिट ऑर्डर दोनों लगता है। अब मैं आपको बताता हूँ TARGET ORDER कैसे लगाया जाता है। तो गाइस TARGET ORDER लगाने के लिए क्या करना है आपको, आपका ऑर्डर मार्केट पे चलते रहना चाहिए। तो हम अपना ऑर्डर चला देते हैं मार्केट पे। अभी कितना चल रहा है इसका भाव, तीन रुपया। अ, अभी इसका भाव कितना चल रहा है, चार रुपये का, तो हम लगभग तेरह रुपये पंचानवे पैसा लगा देते हैं। हाँ, तो हमारे भाव पे मार्केट देखिए कहीं ना कहीं आ रहा है, ठीक है। तो मैं इसको मॉडिफाई करके तेरह रुपये पंचानवे पैसा कर देता हूँ। तो देखते हैं गाइस हमारा ऑर्डर कितने टाइम में मार्केट में प्लेस होता है। ये हो गया प्लेस, देखिए ऊपर लिखा रहा है, मतलब हमारा ऑर्डर मार्केट पे प्लेस हो चुका है। अ, एक मिनट, तो देखिए गाइस, यहाँ हमारा ऑर्डर प्लेस हो चुका है तेरह रुपये पंचानवे पैसे के भाव पे। ऊपर वाला देखिए, ठीक है, उनचालीस हज़ार कॉल को हमने क्या किया, लॉन्ग किया हुआ है। और अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ से आपको TARGET ORDER कैसे प्लेस करना है। तो गाइस जो पोजीशन चलते रहेगा उसी को क्लिक करना है और उसके बाद आपको सिंपली स्क्वायर अप के ऑप्शन में जाना है। उसके बाद गाइस आपको यहाँ अपना TARGET ORDER लगा देना है। जैसे अभी इसका बहुत चल रहा है तेरह रुपये नब्बे पैसे पे, तो गाइस हम लगभग पाँच रुपये के भाव पे अपना क्या लगाना चाहते हैं, TARGET ORDER लगाना चाहते हैं। तो आप क्या करेंगे, सिंपली क्विक सेल के ऑप्शन को क्लिक कर देंगे। तो देखिए गाइस हमारा TARGET ORDER भी मार्केट पे प्लेस हो चुका है। मैं आप, आपको ऑर्डर्स में दिखाता हूँ। ये हमारा जो है एंट्री हुआ है तेरह रुपया पंचानवे पैसे के भाव पे, हमारा स्टॉप लॉस लगा है तेरह रुपये के भाव पे, और हमारा देखिए प्राइस शो कर रहा है पाँच रुपया, मतलब कि हमारा TARGET ORDER लग चुका है पाँच रुपये के भाव पे, ठीक है। तो इस टाइप से जो है आपको स्टेप बाय स्टेप तीनों चीज़ को लगाना होता है। गाइस यही प्रोसेस है सिर्फ KOTAK SECURITIES में stop loss order, target order और मार्केट ऑर्डर लगाने का, एक साथ लगाने का, ठीक है। अब और दूसरा यहाँ और कोई प्रोसेस नहीं है, और ये प्रोसेस आप जो है INTRADAY और डिलीवरी में भी अप्लाई कर सकते हैं। इसको मैं कैंसिल कर देता हूँ, ठीक है, इसको मैं कैंसिल कर दे रहा हूँ, TARGET ORDER को मैं कैंसिल कर दे रहा हूँ। हमको TARGET ORDER नहीं चाहिए। अब हमको क्या करना है, यहीं से इमीडिएट बेचना है, हमारा ऑर्डर को यहीं से क्लोज करना है। तो आपको सिंपली पोजीशन में जाना है और आपको कुछ भी नहीं चाहिए, जो मार्केट पे चल रहा है उसी भाव पे आपको एग्जिट होना है। तो आपको क्या करना है, सिंपली जो ऑर्डर चल रहा है उसी को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको स्क्वायर अप के ऑप्शन में आ जाना है। स्क्वायर अप के ऑप्शन में आने के बाद आपको व्यू मोर के ऑप्शन को क्लिक करना है, मार्केट के ऑप्शन को क्लिक करना है और तुरंत आपको क्विक सेल को क्लिक कर देना है। इमीडिएट आपका ऑर्डर जो है मार्केट से क्लोज हो जाएगा, आप मार्केट से बाहर हो जाएँगे। अब देखिए यहाँ से हमारा जो ये देखिए बैंक निफ्टी उनचालीस हज़ार कॉल जो है, सारा चीज़ एवरेज प्राइस जीरो दिखा रहा है, नेट लॉट जीरो दिखा रहा है, खत्म, सब चीज़ यहाँ खत्म। अब ऑर्डर में मैं आपको जाकर दिखाता हूँ, देखिए ट्रेडर दिखा रहा है तीन रुपये नब्बे पैसे के भाव पे हम एग्जिट हो चुके हैं। तो आप इमीडिएट तुरंत यहाँ से एग्जिट हो सकते हैं, जैसे हम INTRADAY में करते हैं। और जैसे मैंने आपको बताया है stop loss order, target order, market order कैसे लगाते हैं वो भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो इस टाइप से आपको जो है स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को अप्लाई करना होता है।
अब गाइस आपको सिर्फ T S L O trailing stop loss order का ही यूज़ करना है, आपको TARGET ORDER अपना नहीं लगाना है, ठीक है। आपको सिर्फ ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ऑर्डर का यूज़ करना है। तो यहाँ हम एक, अ, स्टॉक सेलेक्ट कर लेते हैं। सपोज मैं यहाँ यस बैंक सेलेक्ट कर दिया, ठीक है। यस बैंक सेलेक्ट करने के बाद यहाँ मैं बाइक के ऑप्शन को क्लिक कर दिया। बाइक के ऑप्शन को क्लिक करने के बाद यहाँ मैं क्वांटिटी डाल दिया। क्वांटिटी डालने के बाद यहाँ मैं टी एस एल ऑर्डर को क्लिक कर दूंगा। यहाँ T S L order trailing stop loss order को क्लिक कर दूंगा। उसके बाद गाइस देखिए, अ, अभी इसका बहुत चल रहा है बारह रुपये अस्सी। यहाँ से हम दो रुपये नीचे अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ऑर्डर चलाना चाहते हैं, ठीक है। तो देखिए मैं यहाँ दो रुपया डाल दिया, तो यहाँ हमारा stop loss order trigger price दस रुपये अस्सी पैसे का हो गया, ठीक है। अब ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ऑर्डर काम कैसे करता है ये आपको नहीं पता, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारा वीडियोस देखिए, तो आपको क्लियर समझ आ जाएगा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस काम कैसे करता है। अब मैं यहाँ दो रुपये का स्पीड अपना सेलेक्ट कर दिया, मतलब कि यहाँ से हमको दो रुपये का प्रॉपर हमको कवर मिलेगा। अब सिंपली आपको क्विक बाई के ऑप्शन को क्लिक कर देना है, तो आपका trailing stop loss order market में प्लेस हो जाएगा। देखिए अब मैं आपको दिखाता हूँ, ऑर्डर में गए, ये हमारा ओपन पोजीशन चल रहा है छत्तीस रुपये पंद्रह पैसे का। मैं पोजीशन में जाकर के आपको दिखाता हूँ। ये हमारा देखिए प्रॉफिट नुकसान चल रहा है, ऊपर देखिए यहाँ यहाँ हमको जीरो पॉइंट वन जीरो पैसा का नुकसान चल रहा है, ठीक है। तो इस टाइप से जो है आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाना होता है। अब आप चाह रहे हैं कि मेरे को ये चीज़ नहीं करना है, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ऑर्डर नहीं लगाना है, मेरे को तुरंत यहाँ से एग्जिट हो जाना है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, इसी को क्लिक करोगे और उसके बाद आपको स्क्वायर अप के ऑप्शन में जाना है और आप क्या करोगे, व्यू मोर के ऑप्शन में जाओगे और उसके बाद मार्केट ऑर्डर को क्लिक करोगे, क्विक सेल को क्लिक कर दोगे, खत्म। यहाँ से कोई लेना देना नहीं है, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस क्या चल रहा है, कितना हमको प्रॉफिट नुकसान चल रहा है, कुछ भी नहीं, तुरंत यहाँ से आप एग्जिट हो जाओगे, ठीक है। तो आपको इमीडिएट यहाँ से तुरंत एग्जिट होना है। तो ये प्रोसेस है, देखिए हमारा क्वांटिटी वगैरह सारा कुछ जीरो शो कर रहा है, आप यहाँ से एग्जिट हो गए। तो गाइस अभी हम समझने वाले हैं कि T S L O order और बी ऑर्डर, मतलब कि ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ऑर्डर और ब्रेकेट ऑर्डर दोनों साथ में कैसे प्लेस करते हैं वो हम समझने वाले हैं। तो गाइस आपको सिंपली सर्च बार में जाना है, यहाँ जो भी स्टॉक में आपको जो है टी एस एल ओ ऑर्डर यानी कि ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ऑर्डर और बी ऑर्डर लगाना है उसको क्लिक कर देना है। सपोज मैं पी एन बी में ये ऑर्डर लगाना चाहता हूँ, अब आपको बाई के ऑप्शन को क्लिक करना है, आप सेल भी कर सकते हो, ठीक है। अब आपको यहाँ क्वान्टिटी डाल देना है, क्वान्टिटी डालने के बाद गाइस आपको T S L O order B order को क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद देखिए हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ऑर्डर आ रहा है, टी एस एल ओ ऑर्डर और बी ऑर्डर को क्लिक कर देंगे। उसके बाद गाइस यहाँ आपको जो है अपना स्प्रेड बना देना है, जैसे मेरे को दो रुपये नीचे अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस चलाना है, ठीक है। तो यहाँ मैं दो रुपये नीचे अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा दूंगा। अब यहाँ से मैं अपना प्रॉफिट बुक करना चाहता हूँ लगभग वन एस टू के हिसाब से, है ना। तो दो रुपये नीचे मेरा स्प्रेड चल रहा है, तो मैं यहाँ अपना बुक प्रॉफिट ऑर्डर यानी कि टारगेट ऑर्डर लगा दूंगा उनचालीस रुपये के भाव पे। अब आपको क्या करना है, सिंपली क्विक बाई के ऑप्शन को क्लिक कर देना है, तो आपका ऑर्डर जो है मार्केट में प्लेस हो जाने वाला है, ठीक है गाइस। तो मैं आपको दिखाता हूँ मेरा ऑर्डर, ऑर्डर पोजीशन, और देखिए यहाँ हमारा पोजीशन शो कर रहा है, ये प्रॉपर हमको दो रुपये का कवर देगा। अब इसका मतलब होगा क्या, ये काम कैसे करेगा वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है गाइस। तो ये हम थोड़ा सा पेंट ब्रश में आ गए, अभी ये काम कैसे करेगा वो मैं आपको बताता हूँ। तो अभी इसका भाव चल रहा है छत्तीस रुपया, कितना चल रहा है, पंद्रह पैसा, है ना। हमने लगभग छत्तीस रुपया पाँच पैसे के भाव पे क्या किया है, एंट्री किया हुआ है, ठीक है। छत्तीस रुपये पाँच पैसे के भाव पे हम क्या किए, एंट्री किए हैं। दो रुपये नीचे हमारा क्या लग रहा है, कवर ऑर्डर लग रहा है, मतलब कि ये प्रॉपर हमको दो रुपये का जो है कवर देगा। अब ये कैसे कवर देगा मैं आपको बताता हूँ। जैसे हमारा ऑर्डर लगा है छत्तीस रुपया पाँच पैसे के भाव पे, तो हमारा स्टॉप लॉस ऑर्डर लग गया चौंतीस रुपये के भाव पे। अब जैसे ये जो भाव है छत्तीस रुपये से अड़तीस रुपये चले जाएगा तो हमारा स्टॉप लॉस टेल होकर छत्तीस रुपये पे चले जाएगा, दो रुपये का कवर दे रहा है। अब जैसे ये भाव जो है चालीस रुपये पे चले जाएगा तो हमारा स्टॉप लॉस टेल होके अड़तीस रुपये पे आ जाएगा, प्रॉपर दो रुपये का हमको कवर मिलेगा, ठीक है।
अब गाइस एक क्वेश्चन आता है, अगर हमारा भाव यहाँ से पलट गया तो पलट गया तो हम इमीडिएट अड़तीस के भाव पे एग्जिट हो जाएंगे। अगर हमारा भाव जो है छत्तीस से अड़तीस चले गया, ठीक है, अब यहाँ से हमारा भाव पलट गया तो और हमको दो रुपये का कवर मिल रहा है तो हम इमीडिएट छत्तीस के भाव पे एग्जिट हो जाएंगे। मतलब कि ये कहीं ना कहीं आपको सुरक्षा देने का काम कर रहा है, ठीक है, कवर देने का काम कर रहा है। तो इस टाइप से गाइस आपको इसको यूज़ करना होता है। I hope आपको चीज़ें समझ आ गया होगा, और समझ नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं इससे रिलेटेड और वीडियोस बना दूंगा। तो ऑर्डर लगाने का प्रोसेस ये है, ठीक है। अब आप चाह रहे हैं कि मेरे को ये सब चीज़ नहीं चाहिए भाई, ये सब लफड़ा नहीं चाहिए, मेरे को तुरंत यहाँ से एग्जिट हो जाना है, मेरे को ये चीज़ें कुछ भी नहीं चाहिए, तो आप सिंपली इसी को क्लिक करोगे, स्क्वायर अप के ऑप्शन में जाओगे और उसके बाद आपको क्या करना है, आपको इधर मार्केट ऑर्डर सेलेक्ट कर देना है। मार्केट ऑर्डर सेलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली क्विक सेल के ऑप्शन को क्लिक कर देना है। आपको कोई लफड़ा यहाँ नहीं होगा, तुरंत जो भी ऑर्डर जहाँ भी रहेगा सब खत्म, आप यहाँ से तुरंत एग्जिट हो जाओगे, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए यहाँ हमारा कोई भी ऑर्डर चल नहीं रहा है। अब गाइस मैं आपको बताता हूँ कि आप अपना एक साथ एक ही टाइम पे बास्केट ऑर्डर का यूज़ कैसे कर सकते हैं और एक साथ एक ही टाइम पे आप चार से पाँच स्टॉक को कैसे बाई सेल कर सकते हैं। तो सिंपली आपको सर्च बार में जाना है, यहाँ हम एक बास्केट क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो ये पीएनबी मैंने सेलेक्ट कर दिया और इसको मैंने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद गाइस एक मिनट, ये हमारा बास्केट का ऑप्शन आ गया, बास्केट को क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ हम और स्टॉक ऐड करना चाहते हैं तो मैं यहाँ और स्टॉक ऐड कर देता हूँ, जैसे हमारा पीएनबी हो गया, मैं एक और कर देता हूँ, यस बैंक कर देता हूँ, तो ये हमारा यस बैंक भी आ गया, ठीक है। तो इस टाइप से जो है आपको स्टॉक को ऐड करना है। आप यहाँ से अपना निफ्टी बैंक, निफ्टी फिफ्टी डिलीवरी में ऑर्डर लेना है तो डिलीवरी में भी ले सकते हैं, सारा कुछ कर सकते हैं आप। जैसे पीएनबी में दो क्वांटिटी लेना है तो दो क्वांटिटी कर सकते हैं। आपको इसमें लिमिट ऑर्डर लेना है तो आप अपना मनपसंद ऑर्डर लगा सकते हैं। जैसे अभी इसका भाव चल रहा है छत्तीस रुपये दस पैसा, हम इसको पैंतीस रुपये के भाव पे बाई करना चाहते हैं, इसको हम मार्केट ऑर्डर पे बाई करना चाहते हैं, ठीक है, ऐसा कर सकते हैं आप। उसके बाद आप, आपको डिलीवरी में ऑर्डर लेना है, आपको इंटरडे में ऑर्डर लेना है, आपको ऑप्शन में ऑर्डर लेना है, तो इस टाइप से आप कर सकते हैं। आपको हैजिंग करना है तो इस यहाँ आप हैजिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। अब उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली रिव्यू ऑर्डर को क्लिक कर देना है। यहाँ सॉरी मैं क्वांटिटी नहीं डाला हूँ, ये हमारा क्वांटिटी डाल गया। और उसके बाद आपको रिव्यू ऑर्डर को क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, प्लेस ऑर्डर को क्लिक करना है। तो आपका ऑर्डर, दोनों ऑर्डर एक ही टाइम पे आपका प्लेस हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, इसको कट करता हूँ और मैं यहाँ गया, ऑप्शन में गया और पोजीशन में गया, तो यहाँ मेरा दोनों ऑर्डर चलने लग जाएगा। देखिए यस बैंक चल रहा है, पीएनबी चल रहा है, दोनों प्रॉफिट नुकसान यहाँ शो कर रहा है। तो गाइस इस टाइप से जो है आप इसका भी यूज़ कर सकते हैं, ब्रेक बास्केट ऑर्डर का एक टाइम पे एक ही साथ आपका ऑर्डर मार्केट में प्लेस हो जाएगा। देखिए हमारा जो है पीएनबी चल रहा है और हमारा येस बैंक चल रहा है, ठीक है। तो इस टाइप से जो है आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अब गाइस, अब जैसे सपोज आपको येस बैंक से तुरंत एग्जिट मारना है, बिल्कुल भी वेट नहीं करना है, तो आपको येस बैंक को क्लिक करना है, स्क्वायर अप के ऑप्शन में जाना है। स्क्वायर अप के ऑप्शन में जाने के बाद आपको क्या करना है, व्यू मोर के ऑप्शन में जाना है, यहाँ मार्केट सेलेक्ट करना है। आप सिंपली यहाँ क्विक सेल के ऑप्शन को क्लिक करोगे तो यहाँ से आप येस बैंक में एग्जिट हो गए, बट आपका पीएनबी वाला ऑर्डर चलते ही रहेगा, ठीक है गाइस। तो आपका देखिए ये पीएनबी वाला ऑर्डर चलते रहेगा। हम यहाँ येस बैंक से एग्जिट हो चुके हैं। एक मिनट मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ। तो देखिए हम यहाँ येस बैंक से एग्जिट हो चुके हैं और ये हमारा पीएनबी वाला ऑप्शन चल रहा है। तो गाइस इस टाइप से जो है आपको इसका यूज़ करना होता है। तो आई होप आपको सारा चीज़ यहाँ से समझ आ रहा होगा। अब गाइस आप चाहते हो कि मेरा ऑर्डर लगे उसके बाद मेरा स्टॉप लॉस ऑर्डर मार्केट में मैं लगाऊं, ठीक है। तो आप समझे, अब आप चाहते हो कि आपका ऑर्डर लगे और गाइस ऑर्डर लगने के बाद मैं अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाऊं मार्केट पे, ऐसा भी पॉसिबल है। आपको सिंपली सर्च बार में जाना है। सर्च बार में जाने के बाद आपको जो भी स्ट्राइक प्राइस, जो भी प्रीमियम और जो भी डिलीवरी में आपको ऑर्डर लेना है उसको सर्च कर देना है। सपोज मैं पीएनबी में जो है ये चीज़ अप्लाई करना चाहता हूँ, मैं अपना ऑर्डर लगाना चाहता हूँ, उसके बाद मैं यहाँ अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर ले लगाना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ सिंपली उसको क्लिक कर दूंगा। उसके बाद बाई के ऑप्शन को क्लिक कर दूंगा। अगर आप सेल करना चाहते हैं तो सेल भी कर सकते हैं। आपको यहाँ क्वान्टिटी डाल देना है। उसके बाद गाइस आपको मार्केट पे बाई करना है तो आप मार्केट पे कर सकते हो। अगर आप लिमिट पे बाई करना चाहते हो तो आप लिमिट पे कर सकते हो। अगर आप स्टॉप लॉस लिमिट में करना चाहते हो तो स्टॉप लॉस में, और स्टॉप लॉस मार्केट ऑर्डर में करना चाहते हो तो आप स्टॉप लॉस मार्केट ऑर्डर में कर सकते हो। मैं अभी इसको सिंपली मार्केट ऑर्डर पे बाई करना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो मैं सिंपली क्विक बाई को क्लिक कर दूंगा। तो देखिए मेरा ऑर्डर जो है मार्केट में प्लेस हो चुका है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसको कहाँ हमारा ऑर्डर शो करेगा। इसमें जाएंगे ऑर्डर पोजीशन में, तो देखिए यहाँ हमारा जो ट्रेडेड प्राइस चल रहा है ऑर्डर हिस्ट्री में पैंतीस रुपये पंचानवे पैसे के भाव पे। अब मैं पोजीशन में जा करके दिखाता हूँ आपका। यहाँ देखिए हमारा प्रॉफिट नुकसान शो करने लगा है। ए, एक क्वांटिटी हमने बाई किया है, यहाँ अभी इस इतना ही भाव चल रहा है पैंतीस रुपये पंचानवे पैसा का। तो हमको कोई भी अब जी देखिए पाँच पैसा नीचे हो गया तो हमको पाँच पैसा यहाँ नुकसान शो कर रहा है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ से आपको स्टॉप लॉस ऑर्डर कैसे लगाना है। तो आपको जो आपका ऑर्डर चल रहा है उसी को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइस आपको स्क्वायर अप के ऑप्शन में जाना है। उसके बाद गाइस आपको इधर कुछ भी नहीं करना है क्योंकि अभी हम हमारा ऑर्डर जो है डिलीवरी पे लग चुका है, ठीक है। उसके बाद आपको ऑर्डर टाइप में लिमिट ही रहेगा और यहाँ आप अपना लिमिट ऑर्डर डाल देंगे, मतलब कि ये हमारा स्टॉप लॉस ऑर्डर हो जाएगा। मतलब कि पैंतीस रुपया पंचानवे पैसे के भाव पे हमारा ऑर्डर लगा है। अब यहाँ से हम चाह रहे हैं लगभग अपना तीन रुपया नीचे अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाना, ठीक है। तो हम लगभग तैंतीस रुपये के भाव पे अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा देते हैं। अब आपको क्या करना है, देखिए ये प्रोसेस रहेगा, लिमिट में रहेगा तभी आपका स्टॉप लॉस ऑर्डर लगेगा। अब आपको क्या करना है, सिंपली क्विक सेल के ऑप्शन को क्लिक कर देना है। देखिए हमारा ऑर्डर सक्सेस हो गया। अब हमारा स्टॉप लॉस ऑर्डर मार्केट पे प्लेस हो चुका है। तो गाइस अभी हम लिमिट ऑर्डर कैसे लगाते हैं मार्केट में वो हम सीखने वाले हैं। गाइस लिमिट ऑर्डर मतलब होता है हमारा मनपसंद ऑर्डर, ठीक है।
तो मैं आपको बता देना चाहूँगा इसका यूज़ आप इंटरडे ऑप्शन डिलीवरी तीनों में कर सकते हैं। मैं अभी आपको ऑप्शन में ये चीज़ अप्लाई करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो ऑप्शन के लिए हम एक प्रीमियम सेलेक्ट कर लेते हैं जिसमें हम जो है लिमिट ऑर्डर लगाना चाहते हैं। तो ये मैंने एक सेलेक्ट कर लिया सैंतीस हज़ार का। सिंपली बाई के ऑप्शन को अब यहाँ मैं क्लिक कर दूंगा। बाई के ऑप्शन को क्लिक करने के बाद गाइस आपको एक लॉट साइज डाल देना है। उसके बाद आपको व्यू मोर के ऑप्शन में आना है। देखिए व्यू मोर के ऑप्शन में आपका ऑर्डर टाइप में limit market stop loss limit order stop loss market order दिखाई दे रहा होगा। अभी हम लिमिट ऑर्डर समझने वाले हैं, मतलब कि अपना मनपसंद ऑर्डर। यहाँ आपको अपना मनपसंद ऑर्डर डाल देना है। अभी इसका भाव चल रहा है तिरपन रुपया सत्तर पैसे, तो हम लगभग पैंतालीस रुपये के भाव पे इसको बाइंग करना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पैंतालीस रुपया डाल दूंगा, ठीक है। यहाँ से लगभग सात आठ रुपया मार्केट नीचे गिरेगा, हमारा ऑर्डर जो है मार्केट में प्लेस हो गया। अब गाइस आपको क्या करना है, सिंपली बाई के ऑप्शन को क्लिक कर देना है, तो आपका ऑर्डर जो है मार्केट में प्लेस हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा, अगर मार्केट जो है नीचे गिर के आपके भाव पे आएगा, बावन रुपये से नीचे गिर के पैंतालीस रुपये के भाव पे आएगा, तो आपका ऑर्डर जो है इमीडिएट मार्केट में प्लेस हो जाएगा, ठीक है। तो लिमिट ऑर्डर लगाने का प्रोसेस ये है। अब गाइस मैं आपको बताता हूँ कि आपको मार्केट ऑर्डर पे एंट्री कैसे करना है और आपको वहीं से एग्जिट कैसे हो जाना है, ये भी मैं आपको बताता हूँ। तो ये हमारा डैशबोर्ड है। अब आपको सिंपली सर्च बार में जाना है। सर्च बार में जाने के बाद आपको जो भी प्रीमियम या जो भी स्ट्राइक प्राइस या जो भी इंडेक्स है, जो भी डिलीवरी में आपको इंट्राडे ऑप्शन और जो है, अ, डिलीवरी में ऑर्डर लेना होगा उसको सर्च कर देना है। मैं अभी ऑप्शन में ट्रेडिंग करना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो मैं ये एक प्रीमियम है उसको सेलेक्ट कर दूंगा। उसके बाद बाई के ऑप्शन को क्लिक कर दूंगा। उसके बाद गाइस आपको यहाँ लॉट साइज डाल देना है। उसके बाद आपको व्यू मोर के ऑप्शन में जाना है। उसके बाद आपको मार्केट के ऑप्शन को क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ इमीडिएट बाई के ऑप्शन को क्लिक कर दोगे तो जो भाव पे मार्केट चलते रहेगा वही भाव पे आप एंट्री कर लोगे, ठीक है। तो जैसे चार रुपये दस पैसे के भाव पे अभी मार्केट चल रहा है तो हम चार रुपये दस पैसे के भाव पे एंट्री कर लेंगे, ठीक है। मैं इसको आपको लाइव करके दिखाता हूँ, INTRADAY में करते हैं, ठीक है। इंट्राडे में एक स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट कर लेते हैं। सपोज हम जो है पीएनबी सेलेक्ट कर लेते हैं, Punjab national bank, PNB, PNB, हाँ ये आ गया हमारा पीएनबी। मैं इसको क्लिक कर दिया, इसको बाई के ऑप्शन को क्लिक कर दिया। और उसके बाद मैं यहाँ क्वांटिटी डाल देता हूँ और मैं यहाँ मार्केट ऑर्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ मैं इंटरडे कर रहा हूँ, ठीक है, इंटरडे कर रहा हूँ। अब मैं सिंपली क्विक बाई के ऑप्शन को क्लिक कर दूंगा। तो देखिए हमारा ऑर्डर मार्केट में प्लेस हो चुका है। मैं आपको ऑर्डर स्टेटस में जा कर के दिखाता हूँ। ये हमारा ऑर्डर मार्केट में प्लेस हो चुका है। हमारे पोजीशन में मैं आपको जा कर के दिखाता हूँ, प्रॉफिट लॉस यहाँ हमारा शो करने लगेगा। देखिए पाँच पैसे का हमको नुकसान शो कर रहा है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ से आपको एग्जिट कैसे लेना है, तुरंत आपको एग्जिट कैसे लेना है। देखिए ये जो प्रोसेस आप डिलीवरी ऑप्शन और इंटरडे में अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको सिंपली इसी को क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद गाइस आपको स्क्वायर अप के ऑप्शन में जाना है। स्क्वायर अप के ऑप्शन में जाने के बाद आपको क्या करना है, इधर मार्केट को क्लिक कर देना है, ठीक है। मार्केट को क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली क्विक सेल के ऑप्शन को क्लिक कर देना है। आप इमीडिएट यहाँ से तुरंत बाहर हो जाओगे, ठीक है। मैं आपको पोजीशन दिखाता हूँ, देखिए सारा कुछ जीरो जीरो शो कर रहा है। और मैं आपको ऑर्डर में दिखाता हूँ, ये देखिए हमारा सेल हो गया, ट्रेडेड प्राइस पैंतीस रुपये नब्बे पैसे के भाव पे। हमको यहाँ कोई प्रॉफिट नहीं हुआ, कोई नुकसान नहीं हुआ, हम यहाँ से तुरंत एग्जिट हो जाएंगे। तो प्रोसेस ये है आपको तुरंत एग्जिट होने का इंटरडे पे। अगर आपको दस रुपये, पचास रुपये, जो भी आपको हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार प्रॉफिट दिख रहा है, आप तुरंत एग्जिट होना चाहते हैं तो जो प्रोसेस मैंने बताया वही प्रोसेस आपको अप्लाई करना है। वीडियो फास्ट हो गया तो एक बार और देख सकते हैं, आपको क्लियर समझ आ जाएगा, ठीक है। अब गाइस मैं आपको बताता हूं कि कोई एक प्रीमियम में आपको स्टॉप लॉस ऑर्डर और लिमिट ऑर्डर कैसे लगाना है, आपका मनपसंद ऑर्डर और आपका स्टॉप लॉस ऑर्डर कैसे लगाना है। तो इसको भी हम जो है पीएनबी पे ही अप्लाई करते हैं, ठीक है। ये पीएनबी मैंने सेलेक्ट कर दिया, यहाँ पीएनबी मैंने सर्च कर दिया और पीएनबी ये हमारा आ गया। अब मैं इसको क्लिक कर दिया, क्लिक करने के बाद बाई के ऑप्शन को क्लिक कर दिया। बाई के ऑप्शन को क्लिक करने के बाद गाइस इस टाइप का हमारा इंटरफेस दिखाई देता है। आपको सिंपली यहाँ क्वांटिटी डाल देना है। क्वांटिटी डालने के बाद आपको व्यू मोर के ऑप्शन में आना है। उसके बाद आपको इंटरडे सेलेक्ट करना है। अगर आप इंटरडे करना चाहते हैं और डिलीवरी में करना चाहते हैं तो डिलीवरी में भी कर सकते हैं, ठीक है। मैं अभी इंटरडे में बता रहा हूँ। स्टॉप लॉस लिमिट ऑर्डर को सेलेक्ट करना है। ये सेलेक्ट करोगे तो आपका स्टॉप लॉस ऑर्डर और आपका लिमिट ऑर्डर, आपका मनपसंद ऑर्डर और आपका स्टॉप लॉस ऑर्डर मार्केट में एक साथ प्लेस होने वाला है। सपोज मैं इसको चौंतीस रुपये के भाव पर बाई करना चाहता हूँ और यहाँ से चार रुपये नीचे अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाना चाहता हूँ। तो देखिएगा इस, इस टाइप से आपको लगा देना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, सिंपली क्विक बाई के ऑप्शन को क्लिक करना है, तो आपका ऑर्डर जो है मार्केट में प्लेस हो जाएगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ, हम जाएंगे ऑर्डर पोजीशन में। यहाँ देखिए हमारा जो है पोजीशन लग चुका है। तो देखिए हमारा ऑर्डर जो लगेगा चौंतीस रुपये के भाव पे लगेगा और हमारा स्टॉप लॉस ऑर्डर लगेगा इमीडिएट तीस रुपए के भाव पे। ये यहाँ शो नहीं कर रहा है, लेकिन वो स्टॉप लॉस ऑर्डर हमारा सिस्टम प्लेस कर देगा, ठीक है। आप मॉडिफाई करना चाहते हो तो मॉडिफाई भी कर सकते हो, यहाँ से ऊपर नीचे जो भी आपको करना होगा आप यहाँ से कर सकते हैं। तो और पोजीशन में जाकर के देखेंगे तो यहाँ देखिए हमारा कोई ऑर्डर नहीं चल रहा है। क्यों नहीं चल रहा है? क्योंकि अभी हमारा भाव पे हमारा मार्केट आया ही नहीं है। चौंतीस रुपये के भाव पे आएगा तभी हमारा ऑर्डर मार्केट पे प्लेस होगा। क्लियर है? ठीक है। तो गाइस अभी तो मैं आपको सिंपली समझाने के लिए ये ऑर्डर लगाया था। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, इसको कैंसिल कर रहा हूँ। हाँ, अगर आपको यहाँ से कैंसिल करना है, अब आप चाह रहे हो कि यार मेरे को इसमें ऑर्डर नहीं लगाना है, यहाँ कुछ भी हो सकता है, उटपटांग हरकतें हो जाएगा यहाँ, तो आपको सिंपली कैंसिल के ऑर्डर को क्लिक कर देना है। उसके बाद आप मार्केट से बाहर हो जाओगे, ठीक है। आपका पोजीशन मार्केट में प्लेस नहीं होगा, ठीक है।